भारत और पाकिस्तान के बीच एशिया कप में 2 सितंबर को खेले जाने वाले मुकाबले को लेकर जहां दुनिया भर की नजरें टिकी हुई हैं, वहीं इससे पहले दोनों ही टीम प्रैक्टिस सेशन के दौरान जमकर पसीना बहाती हुई नजर आई। दोनों टीम इस बात को भली भांति जानती है कि इस मुकाबले की जीत कितनी मायने रखती है। यही वजह है कि दोनों ही टीम इस मैच में अच्छा प्रदर्शन करने के लिए प्रैक्टिस करने में कोई भी कसर नहीं छोड़ रही है। इस प्रैक्टिस सेशन के दौरान एक दृश्य ऐसा भी देखने को मिला जब पाकिस्तान के तेज गेंदबाज shaheen afridi गेंदबाजी की प्रैक्टिस कर रहे थे तो भारतीय कोच राहुल द्रविड़ और कप्तान rohit sharma उन्हें एक एक टीम एकटक निहारत रहे। इस दौरान विराट कोहली की प्रैक्टिस के दौरान भी कुछ खास बातें देखने को मिली, जिससे यह संकेत भी मिला कि विराट कोहली कल के मैच में शतक जड़ जड़ते हुए दिखाई दे सकते हैं। वीडियो में जाने भारत पाक मुकाबले से पहले क्यों इतना खास है ये प्रैक्टिस सेशन, आखिर क्यों अफरीदी की गेंद को देखकर राहुल द्रविड़ और rohit sharma टेंशन में दिखाई दिए। Asia Cup 2023 का आगाज पाकिस्तान की जीत से हुआ। नेपाल के खिलाफ 238 रन से ऐतिहासिक जीत दर्ज करने के बाद अब पाकिस्तान इस टूर्नामेंट में अपना अगला मुकाबला भारतीय टीम के खिलाफ खेलेगा। दूसरी ओर भारतीय टीम इस टूर्नामेंट में अपनी शुरुआत पाकिस्तान के खिलाफ खेले जाने वाले मुकाबले से करेगी, जिसके चलते इस मुकाबले को लेकर फैंस के बीच भारी जोश और उत्साह देखने को मिल रहा है। जब ये दोनों टीम एक दूसरे के खिलाफ आमने सामने होगी तो मैदान पर होने वाले शोर की गूंज दूर दूर तक सुनाई देगी। इस मुकाबले पर सिर्फ भारत और पाकिस्तान की टीम ही नहीं बल्कि दुनिया भर की नजरें टिकी होंगी, जिसकी वजह यह है कि दोनों ही टीम में एक से बढ़कर एक खतरनाक खिलाड़ी मौजूद हैं, जिसके चलते कल के मुकाबले में काफी रोमांच भी देखने को मिलने वाला है। वहीं इस मुकाबले से पहले स्टार स्पोर्ट्स ने एक वीडियो शेयर की, जिसमें दोनों ही टीम के खिलाड़ी मैच से पहले प्रैक्टिस सेशन के दौरान जमकर पसीना बहाते हुए नजर आए। तो दोस्तों, वहीं इस दौरान इस दृश्य एक दृश्य ऐसा भी देखने को मिला जब पाकिस्तान टीम के दिग्गज खिलाड़ी विराट कोहली और पाकिस्तान की टीम के तेज गेंदबाज हारिस रऊफ एक दूसरे के गले मिले और फिर इन दोनों खिलाड़ियों के बीच काफी देर तक बातचीत भी हुई। इस प्रैक्टिस सेशन के दौरान जब shaheen afridi गेंदबाजी की प्रैक्टिस कर रहे थे तो दूसरी तरफ भारतीय टीम के कोच राहुल द्रविड़ और कप्तान rohit sharma उन्हें एकटक निहारते हुए नजर आए। शाहिद अफरीदी को इस तरह से निहारना दर्शाता है कि भारतीय टीम शाहिद अफरीदी को खतरनाक गेंदबाजी को लेकर पूरी तरह से सीरियस है। खुद विराट कोहली भी इस मुकाबले से पहले कई बार ये बात कह चुके हैं कि वो लेफ्ट आर्म पेसर के खिलाफ खास तौर से प्रैक्टिस कर रहे हैं। लंबे कद के shaheen afridi को लेकर बना हुआ ये डर इस वजह से भी है कि क्योंकि shaheen afridi ही पाकिस्तान के वो खिलाड़ी हैं जिनकी वजह से भारत को पहली बार पाकिस्तान के हाथों वर्ल्ड कप इतिहास में हार का सामना करना पड़ा था। साल 2021 में खेले गए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में अफरीदी ने भारतीय खिलाड़ियों को अपनी शानदार गेंदबाजी से बैकफुट पर धकेल दिया था। इतना ही नहीं, shaheen afridi ने Asia Cup 2023 टूर्नामेंट के पहले ही मुकाबले में नेपाल के खिलाफ शानदार गेंदबाजी भी की थी। अफरीदी ने इस मुकाबले में 5 ओवर में 27 रन खर्च करते हुए दो महत्वपूर्ण विकेट चुकाए थे।
खास बात तो यह है कि ये दोनों विकेट अफरीदी ने अपने पहले ही ओवर में लिए थे। ऐसे में अफरीदी की नई गेंद से की जाने वाली घातक गेंदबाजी दर्शाती है कि भारतीय टीम के टॉप तीन खिलाड़ियों को खासतौर से अफरीदी के खिलाफ सावधान रहने की जरूरत है। इस प्रैक्टिस सेशन के दौरान भारतीय टीम के शानदार गेंदबाज जसप्रीत बुमराह भी बॉलिंग करते हुए दिखाई दिए। बुमराह का मैदान वापस लौटना भारतीय टीम के लिए शुभ संकेत है। यॉर्कर किंग जब कल के मैच में खेलने उतरेंगे तो भारतीय टीम की डेथ ओवरों की टेंशन खत्म हो जाएगी। इस प्रैक्टिस सेशन वाली वीडियो के अंत में देखा गया कि दोनों ही टीम अपने कोच के साथ कल के मैच की तैयारी, रणनीति और रूपरेखा को लेकर बातचीत भी करती हुई दिखाई दी। क्या आपको लगता है कि भारत और पाकिस्तान के बीच खेले जाने वाले इस मुकाबले में shaheen afridi भारतीय टीम के बल्लेबाजों पर हावी रहेंगे या फिर Virat Kohli और rohit sharma की जोड़ी शाहिद अफरीदी को आराम से निपटा लेगी? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें और ऐसी शानदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।